आज हम बनाएंगे पनीर मसाला जो की बहुत ही असानी से बनता है और खाने में जबर्दस्त बहुत ही जबर्दस्त आईए शुरू करते हैं आज की रेसिपी सबसे पहले हम पैन में डालेंगे एक बड़ा टेबल सुन ओयल उसके बाद हम डालेंगे चौप क्यू हुए प्याज थोड़ी सी कलर चेंज होने लगे तो हम एक टेबल स्पून इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट एड़ करेंगे थोड़ा सा सौते करने के बाद हम इसमें डालेंगे ड्राइ मसाले चलिए अच्छे से भुन गया है हम डालेंगे धन्या पाउडर एक बड़ा टेबल स्पून लालमिज पाउडर एक टेबल स्पून हल्दी पाउडर एक टी स्पून गरम मसाला पाउडर एक टी स्पून थोड़ा सा इसको भूनेंगे लेकिन थोड़ा सा इसमें पानी एड़ करेंगे जिससे मसाले हमारे अच्छे से थोड़े भून जाए धीमी आज पे थोड़ा सा मसाले जैसे ही हमारे भून जाएंगे हम इसमें वेजी जो हम डालना चाहते हैं वो एड़ करेंगे अंटेल कितने अच्छे से सेपरेट हो गया है तो हम इसमें दो बड़े तमाटर बारिक बारिक चौप करके डाल देंगे अब तमाटर को थोड़ा सा गलने देंगे वैसे मैं बता दो कि पनीर बहुत ही रिच सोर्स है प्रोटीन का और कैल्शियम का तो इसे अपने खाने में जरूर एड़ करिएगा और एक चीज मैं और बताना चाहूँगी पहले हम देख लेते हैं टमाटर हमारे गल गए हैं हम इसमें डालेंगे शिमला मिर्ची रफली चॉप शिमला मिर्ची मैंने इसमें डाला है एक बड़ी पनीर हम लेंगे आधा किलो हाँ तो मैं क्या कह रही थी कि प्रोटीन से आप अपना वेट भी कम कर सकते हो क्योंकि बहुत ही आसानी से आपका वेट लोज हो सकता है क्योंकि इसमें बहुत लो कैलरी होती है और लो फैट होता है यह one of the reason है कि आप अपने डाइट में इसको एड़ कर सकते हो और अपना वेट लोज करने में काफी helpful होगी यह recipe तो पनीर हमारे कट गए हैं बातों बातों में आईए डाल देते हैं हम इसमें जो मसाले हमारे भुन रहे हैं बहुत ही जबर्दस खुश्बू आ रही है भुना भुना पनीर खाने का जायका जएना बहुत ही अलग होता है इसके साथ अगर बटर नान मिल जाए तो आह कहना ही क्या बहुत अच्छे से रेडी हो गई है हमारे मसाले पनीर मसाला अब हम उपर से जो है गानिश करेंगे थोड़ी सी मलाई घर की मलाई मैंने ली है हरी धनिया थोड़ी सी बारिक-बारिक काटके उपर से गानिश करिए और थोड़ा सा हरी मिर्ची बारिक-बारिक काटके आप उपर से डाल दीजेगा अगर आप spicy कम पसंद करते हो तो you can avoid हरी मिर्ची उपर से थोड़ी सी हम क्रश करके कसूरी मेती डालेंगे वन टीस्पून तो गर्मा गरम मज़ेदार पनीर मसाला बनके एकदम तयार है आप इसे जरूर ड्राइ करिएगा स्टे हेल्टी स्टे पेट एंड पॉइंग पूड़ी यो बाबाई